Hey student, welcome once again. बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग exercise 6.1 का जो 6 नंबर का हमारा क्वेश्चन है इसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर भी देखो जो क्वेश्चन है ना वो पैटर्न से रिलेटेड ही है, यानी कि आपको कुछ पैटर्न दे दिया गया है और उसी का यूज़ करके आपको आगे जो ब्लैंक्स दिए गए ना उनको फिल करना है। जैसे कि मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 4 और 5 में सिखाया था पैटर्न समझना, उसी तरीके से यहाँ पर भी पैटर्न है। और देखो पैटर्न वाला जो क्वेश्चन होता है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होता है, आगे चल करके ये बहुत ज़्यादा आपके काम आने वाले हैं। ठीक है, जब आप maths में आगे रीजनिंग वगैरह पढ़ोगे आगे क्लासेस में, तो वहाँ पर आपको पैटर्न समझ करके आगे के जो पैटर्न है उनको पूरा करना सीखना पड़ेगा। ठीक है, उससे आपके मैं जो माइंड होता है ना वो भी स्ट्रांग होता है। उसके अलावा वो एग्जाम्स में भी इस टाइप से क्वेश्चन आगे चल करके आएंगे। अभी तो हो सकता है मान लो आपके क्लास में एग्जाम में ये नहीं आए, लेकिन आगे चल करके ये जरूर आता है। तो इसको आप सीखे रहो यहाँ पर कि अच्छे से पैटर्न को समझा कैसे जाता है। तो देखो कभी पैटर्न को समझने के लिए ना आप स्टार्टिंग से ना समझो। देखो यहाँ पर क्या था, 1 था, 2 था, फिर 2 था, यहाँ पर 3 है, कुछ समझ में नहीं आया, अगले में चल जाओ। अब इसमें से आपको कुछ कुछ समझ में आने लगेगा। यहाँ पर क्या हो रहा है कि 2 है, 3 है और यहाँ पर 6 आ गया है। तो अब इनमें क्या रिलेशन है, तो आप देखोगे कि 2 अगर हम लोग 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 2 3 जा 6 आ जाता है। और ये वाला जो नंबर है ना ये जस्ट नेक्स्ट नंबर है। यहाँ पर 2 के बाद क्या आता है, 3 आता है, तो यहाँ पर देखो 3 लिखा था। 6 के बाद क्या आता है, 7 आता है, यहाँ पर 7 लिखा था। 12 के बाद क्या आता है, 13 आता है, यहाँ पर 13 लिखा हुआ है। उसके अलावा आप देखोगे कि 3 का अगर हम लोग 4 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 3 4 जा कितना होता है, 12 होता है। तो यहाँ पर इन दोनों का मल्टीप्लाई भी ये नंबर दिया गया है। समझ में आ रहा है ना बात मैं क्या कहना चाह रहा हूँ यहाँ पर। तो बस उसी तरीके से आपको इसका पैटर्न को समझना है बस। जैसे अब हम लोग नेक्स्ट वाले में चलते हैं जहाँ पर हमारे पास ब्लैंक दिया गया है। अब देखो यहाँ पर है 4 5। पहली चीज़ तो आप इधर से डायरेक्ट भी इसको फिल कर सकते हो। यहाँ पर हमको दो तरीके पता चल गए, अगर हम इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं तो भी ये नंबर आता है। दूसरा तरीका क्या है कि इधर वाला जो नंबर है ना उससे जस्ट एक नंबर पीछे का नंबर, यहाँ पर जैसे 13 का 1 अगर डिसेंड करें हम लोग, पीछे आ जाए, डिक्रीज करें, 1 माइनस करें तो 12 आता है। 7 से 1 कम 6 आता है, 3 से 1 कम 2 आता है। तो उसी तरीके से 21 से अगर हम लोग 1 माइनस कर दे तो कितना आएगा, 20 आएगा। इसका मतलब कि यहाँ पर हमको 20 लिखना है। उसके अलावा आप इधर से भी चेक कर सकते हो, 4 5 जा कितना होता है, 20 होता है। तो इधर से भी हमारा आ जा रहा है और इधर से भी आ जा रहा है। उसी तरीके से अब यहाँ पर आप फिल कर लो। तो अब देखो कि यहाँ पर इधर से तो हम नहीं बना सकते, 31 से 1 माइनस थर्टी तो ये पहले से दिया हुआ है, ये वाला ब्लैंक है। तो अब क्या करो, आप दिमाग लगाओ कि 5 का मल्टीप्लाई मैं कितना से करूँ कि 30 आ जाए। यहाँ पर देखो हम लोग वही ना कर रहे थे, सभी में मल्टीप्लाई कर रहे थे, 3 4 जा 12, 4 5 जा 20। अब यहाँ पर भी आप मल्टीप्लाई करो तो 5 5 जा तो 25 होता है, नहीं चलेगा काम। 5 6 जा होता है हमारा 30, इसका मतलब कि यहाँ पर क्या आएगा, 6 आ जाएगा, क्योंकि 5 6 जा हो गया 30। तो ये देखो 5 और ये 6 हो गया। क्लियर है। इस तरीके से आपको अपना माइंड को चलाना है, अपने है ना पैटर्न को समझना है। लास्ट वाला जो क्वेश्चन है वो और इंटरेस्टिंग है। क्यों इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ये और ये दोनों गायब हैं, तो इसमें भी आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। 6 7 जो टेबल पढ़ो तो 6 7 जो होता है 42, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 42 है ना, क्योंकि पूरा पैटर्न में वही चल रहा है, दोनों का मल्टीप्लाई। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई किया हमने तो 42 आ गया।
उसके अलावा जो इधर का नंबर रहता है वो क्या होता है, इससे बस एक नंबर आगे रहता है। जैसे थर्टी था तो थर्टी वन था, उस तरीके से अगर यहाँ पर फोर्टी टू है तो यहाँ पर कितना आएगा, फोर्टी टू से अगला नंबर क्या आता है, फोर्टी थ्री, तो यहाँ पर हमारा फोर्टी थ्री आ जाएगा। तो ये है पैटर्न को रीड करने का सही तरीका। आप भी इसी तरीके से पैटर्न रीड कीजिए। कुछ क्वेश्चंस आपके प्रीवियस है ना, अगर पेज पलटोगे आप तो पीछे दिए गए हैं पैटर्न से रिलेटेड, उनको भी आप सॉल्व कर सकते हो। पैटर्न से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है, ठीक है। हम मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो अगला वाला क्वेश्चन हमारा वो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वहाँ पर बिना ऐड किए हमको प्लस कैसे निकाला जाता है वो मैं आपको सिखा दूंगा। ओके, और नेक्स्ट वीडियो का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में है, और आपके सामने दो विंडो ओपन होंगे, लेफ्ट वाले में क्लिक करो, सीधे नेक्स्ट वीडियो में पहुँच जाओगे। Thank you for watching.